पवन सिंह का तेवर देखकर चौंक गए सनी देओल। जी हाँ, सनी देओल को बॉलीवुड में एक्शन किंग कहा जाता है। वही एक्शन किंग का तमगा भोजपुरी इंडस्ट्री में पवन सिंह को मिला हुआ है। सिंगापुर में हुए अवार्ड शो में जब पवन सिंह स्टेज पे पहुंचते हैं और उनके पहुंचने के बाद जनता जिस तरह उनका स्वागत करती है, इसे देखकर बॉलीवुड के एक्शन किंग सनी देओल देखकर दंग रह जाते हैं। दंग इसलिए कि उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि पवन सिंह की इतनी बड़ी फैन फॉलोइंग सिंगापुर में है। जी हाँ, और तो और पवन सिंह से हाथ मिलाते हुए सनी देओल भी यहाँ उन्हें कॉन्ग्रेचुलेट करते हैं, क्योंकि पवन सिंह को बेस्ट एक्टर और बेस्ट सिंगर दोनों का अवार्ड मिला है। साथ ही साथ आपको बता दें कि खेसारी लाल यादव इस अवार्ड शो में नहीं गए थे, क्योंकि उनका शो 6 तारीख को ही दिल्ली में था। यहाँ पर ये संदेश दिया है खेसारी ने कि जब उन्हें देश में सम्मान मिलेगा तो वो सम्मान लेने देश में ही रहेंगे, विदेश नहीं जाएंगे। हाँ, कोई भी अवार्ड शो होगा, अगर उन्हें देश में सम्मानित करता है तो वो ज़रूर देश में रह के उस सम्मान का हक प्राप्त करेंगे, न कि विदेश जाकर उस सम्मान को लेंगे। यानी कि खेसारी की नज़र में ऐसे सम्मान की कोई कीमत नहीं है जो विदेशों में जाके ली जाए। और तो और खेसारी लाल यादव के स्टेज शो को सबसे ज़्यादा कामयाबी वाला स्टेज शो बताया जा रहा है, सबसे ज़्यादा कामयाब स्टेज शो बताया जा रहा है, क्योंकि इस स्टेज शो में लोग कह रहे हैं तकरीबन 10 लाख लोग ने उपस्थिति दर्ज कराई थी। अब चाहे जो भी हो, यहाँ पर ये कहना गलत नहीं होगा, बॉलीवुड से लेकर हर जगह इन दिनों पवन के डंके बज रहे हैं। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।